हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ तुलसी। आज हम बनाएंगे केक। बिना मशीन के क्रीम बनाएंगे और घर पे ही
पाइपिंग बैग बनाकर उससे केक की डिज़ाइन करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले एक बाउल और छलनी लेंगे, उस पे लेंगे एक कप मैदा। सही मेजरमेंट लेने के लिए कप के ऊपर से उंगली या चाकू घुमा लें। इसी तरीके से हमें सारा मेजरमेंट करना है। अब इसमें जाएगा हाफ कप पिसी हुई चीनी, एक teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और एक पिंच नमक। यह है सिट्रिक एसिड। इसमें चीनी जैसा छोटा-छोटा दाना होता है। इसे हम पीस कर एक पिंच इसका पाउडर भी डाल देंगे। साइट्रिक एसिड बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर के साथ रिएक्ट होकर केक को फूलने में मदद करती है। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो इसके बदले आधा चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर के मैं पहले डालना भूल गई तो अभी डाल रही हूँ।
आप इसे पहले ही मैदा के साथ छान लें। सारे चीज़ों को छानने का ये फ़ायदा है कि ये सब आपस में मिक्स हो जाते हैं और इनमें एयर आ जाता है और हल्का हो जाता है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर मिक्स करेंगे। आप चाहें तो पानी की जगह दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। केक में इस्तेमाल किया जाने वाला सारा चीज़ रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अगर कुछ भी फ्रिज में है तो एक घंटा पहले से निकाल कर बाहर में रख लें। अब इसमें जाएगा एक टेबलस्पून ऑयल। आप इसमें कोई भी रिफाइंड ऑयल या बटर भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें एक कप से थोड़ा सा कम पानी का इस्तेमाल किया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। अब चलिए केक को बेक कर लेते हैं। केक टिन में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे। चारों तरफ अच्छी तरह से तेल लगा लेंगे।
मैंने यहाँ पर एक प्लेन पेपर लिया है और उसे केक टिन की साइज में काट लिया है। इसे हम बटर पेपर की तरह इस्तेमाल करेंगे। पेपर को हम केक टिन के बॉटम में रख के तेल लगा लेंगे। अब इसमें केक के बैटर को डाल देंगे। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी कैसे रिबन की तरह एक धार में गिर रही है। बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरह होना चाहिए। अब केक टिन को दो तीन बार ऐसे टेप कर लेंगे ताकि इसमें जो एयर बबल है बाहर निकल जाए। आज हम एक अलग तरीके से तवा पे केक बनाएंगे।
देखिए तवा के ऊपर एक स्टैंड रखकर एक बड़ा बर्तन उसके ऊपर उलट कर रख देंगे। इसे हम दो तीन मिनट प्री हीट कर लेंगे। तीन मिनट बाद हमारा देसी oven में केक को बेक होने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो कोई भी पुराना स्टील का प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस बड़ी सी बर्तन के ऊपर थोड़ा सा वजन रख देंगे ताकि गैस कहीं से भी निकल ना पाए और केक अच्छी तरह से बेक हो जाए। इसे हम बीस से पच्चीस मिनट तक बेक होने के लिए छोड़ देंगे।
25 मिनट हो चुके हैं, अब केक को देख लेते हैं। बर्तन बहुत गर्म होता है तो इसे ध्यान से निकाल लेंगे। देखिए हमारा केक में कितना अच्छा कलर आया है। ना हमने इसमें कोई कलर डाला, बिल्कुल प्लेन केक है। इसमें चाकू या टूथपिक डालकर देख लें ये अच्छी तरह पका या नहीं। अब इसे हम रूम टेम्परेचर में आने देंगे, उसके बाद इसे निकालेंगे।
केक अब ठंडा हो चुका है, अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट पर। देखिए केक कितना आसानी से निकल आया है। अब इस पेपर को भी निकाल लेंगे। देखिए केक की बैक साइड भी कितनी अच्छी कलर आई है और कितना स्पॉन्जी बनी है।
केक टिन का साइज़ थोड़ा बड़ा है, इसीलिए इसका हाइट ज़्यादा नहीं आया है।
अब चलिए क्रीम बना लेते हैं। ये क्रीम मैंने whipping cream पाउडर से बनाया है। इसका रेसिपी मेरे चैनल पे है, अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। अब क्रीम को हम पाइपिंग बैग में भर लेंगे। ये पाइपिंग बैग मैंने नमक की थैली में बनाया है। नमक की थैली की एक कॉर्नर को कट करके उसमें स्टार नोजल लगा दिया है।
अगर आपके पास कोई नोजल नहीं है तो बिना नोजल के ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें प्लेन डिज़ाइन आएगा।
अब एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे और उसके ऊपर एक बड़ी सी बर्तन रखेंगे और उसमें चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। मैंने चालीस रुपये वाला डेयरी मिल्क का चॉकलेट लिया है।
चॉकलेट पे मैंने दो चम्मच दूध डालकर मिक्स कर लिया था। अब इसे छान लेंगे ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे और एकदम स्मूथ बने। अब केक को लेयर में कट कर लेते हैं। मेरे पास कोई बड़ा चाकू नहीं है तो किचन का छोटा चाकू का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। हमारा केक ज़्यादा डोंग साइज का नहीं बना था तो इसके ऊपर का एक पतला सा लेयर मैंने कट कर दिया है। इसे हम केक के बीच में लगा लेंगे। हमारा केक का हाइट ज़्यादा नहीं है तो हम इसे दो लेयर में कट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, केक कितना जालीदार और स्पंजी बना है। हम इसे बिना टर्न टेबल के एक प्लेट पर सजा लेंगे। केक की ऊपर की लेयर को पहले रखेंगे।
केक को मॉइस्ट करने के लिए चीनी का घोल का इस्तेमाल करेंगे। मैंने पहले से ही पानी और चीनी को उबाल कर उसमें वेनिला एसेंस डालकर ठंडा कर लिया था।
अब हम दोस्तों क्रीम लगा लेते हैं। केक बनाने के लिए मेरे पास ऐसे कोई भी स्पेशल सामान नहीं है, घर के ही सामान में मैंने बनाया है।
हमने जो ऊपर का लेयर कट किया था उसे बीच में लगाकर बॉटम का लेयर ऊपर लगा लेंगे और उसके ऊपर क्रीम लगाकर फ्रिज में पाँच से दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। केक के ऊपर चाकू से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन के एक साइड चॉकलेट में और दूसरी साइड क्रीम में डिज़ाइन बनाएंगे।
हमने जो चॉकलेट का गनाश बनाया था लाइन के एक साइड में उसे अच्छी तरह से कवर कर लेंगे। चाकू की मदद से अच्छी तरह से फैला लेंगे और साइड में भी इसकी लगा लेंगे।
हमने जो नमक की थैली का पाइपिंग बैग बनाया था उसी की मदद से इसके बीच में एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। दोस्तों, मुझे जैसा डिज़ाइन समझ में आया मैंने वैसा बना लिया। मैंने बहुत मेहनत से ये video बनाई है। अगर आपको पसंद आए तो video को लाइक कर देना।
अब केक के ऊपर थोड़ा सा एडिबल सिल्वर बॉल डाल देंगे, इससे केक बहुत अच्छा दिखता है। केक थोड़ा खाली खाली लग रहा था तो इस तरफ ऐसे लाइन बनाकर एक डिज़ाइन बनाने की मैंने कोशिश की है। दोस्तों, आपको मेरी केक की डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर मेरी video आपको पसंद आए तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching.